नवरात्रों में सिद्ध कुंजी का स्त्रोत बनाएगा करूरपती कितनी बार जपें, कैसे जपें, और क्या-क्या सावधनिय रखें, आज का टॉपिक यही है सिद्ध कुंजी का स्त्रोत आपको positivity देता है और ऐसा कहा जाता है कि नवरात्रों में सिद्ध कुंजी का स्त्रोथ पढ़ने मात्र से आपको नवरात्रे का पूर्ण फल मिलता है दुर्गा सब्तुशती तो अच्छी बात है लेकिन किसी कारणवाश आप नहीं पढ़बाए हैं तो दोष नहीं लगता है सिद्ध कुंजी का स्त्रोथ मात्र आपको पढ़ने से दुर्गा सब्तुशती का फल मिलता है तो अनेक वीडियो आपको इस टापिक पर दे चुके हैं सिद्ध कुंजी का स्त्रोथ भी हम दे चुके हैं और अनेक वीडियो इस क्रम में दे रहे हैं अलगलग टॉपिक पर आई होप ये आपको पसंद आ रहे होंगे अपने कमेंट द्वारा अवगत अवश्य कराना मैं हूँ एस्टोलोजर और वास्तु कंसल्टन डॉक्टर ओमा श्री 25 साल से एस्टोलोजी पामिस्ट्री और वास्तु के माध्यम से आपके सेवा कर रही हूँ आज का टॉपिक बहुत खास है पूरा देखना और अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें और कमेंड सेक्शन में ओम नमस्षिवाय और जै मातादी अवश्य प्रेशित करें आईए वीडियो के शुरुआत करते हैं और बताना प्रारम करते हैं सिद्ध कुंजी का स्त्रोथ है वो दुर्गा सब्तशती के समाहन ही शक्ती उपासना में बैस्ट माना गया है जो साधक दुर्गा सब्तशती का पार्ट डेली नहीं कर सकते हैं यह स्त्रोथ उनके लिए उसके समाहन ही बेनेफिशल होता है इस स्त्रोत का पार्ट करने के लिए आपको मादुर्गा का आशिरवाद मिलता है और आपको बहुत फायदा मिलता है आपकी मनों कामना पूर्ण होती है इसके अंतरगत आपको सिद्ध कुंजी का स्त्रोत यूट्यूब पर आसानी से मिल जाएगा लेकिन ये मंतर भी आपको मिल जाएगा लेकिन हम अपने वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहते हैं उस मंतर को ध्यान पूर्वक सुननी जिए इसको आप ऐसे भी बोल सकते हम, सम, लम, शम, फट्सवाह पूर्व सुननी जिए तो आपको ये नित्य पढ़ना है और सिद्ध कुंजी का स्त्रोत को पढ़ने से शत्रुवा का नाश होता है पॉजिटिविटी बढ़ती है मनोकामना पूर्ण होती है और आपको जितना पैसा चाहिए उतना पैसा मातारानी के आशिरवास से आपको मिलता है तो आपको ये नित्य दुर्गा सब्तशती अगर नहीं पढ़ पाए तो सिद्ध कुंजी का स्त्रोत का पार डेली करना चाहिए इससे आपको मनुरत सिद्ध होते हैं आप एक बार भी कर सकते हैं साथ बार या ग्यारा बार भी कर सकते हैं आपको लाब मिलेगा थैंक्यू सोम